नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जॉब विथ पीडी के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। दोस्तों आज इस क्लास के माध्यम से हम अपने फर्स्ट चैप्टर की एक्सरसाइज 1.6 है वो करेंगे, ठीक है। इससे पहले 1.5 एक्सरसाइज तक कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने पिछली क्लास नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से पहली वाली क्लास आप जरूर देख लेना। आज की क्लास शुरू करें इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि क्लास आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर आप जरूर कर देना, और आगे वाली बेहतरीन क्लास के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास है। दोस्तों 1.6 जो आपकी एक्सरसाइज है ना वो आपकी घातांक नियम पे आधारित है, ठीक है। तो ये एक्सरसाइज शुरू करें इससे पहले हम घातांक नियम क्या होते हैं इनके बारे में जान लेते हैं, साथ ही इन घातांक नियमों का हम किस प्रकार यूज करेंगे अपनी एक्सरसाइज में वो भी हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहला जो आपका घातांक नियम आपको जो दिया गया है वो है कि अगर ए की पावर एन, ठीक है, इसका गुणा हो रहा हो ए की पावर एम से, तब आपको क्या मिलेगा, रिजल्ट मिलेगा ए की पावर एम प्लस एन। तो इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ ये हो गया दोस्तों जब आधार समान होता है, ठीक है, जो फर्स्ट नियम है दोस्तों मैं आपको डिटेल से समझा रहा हूं कि जब आधार समान होता है तो गुणा के अंदर घातें आपकी जुड़ जाती है। इस डॉट का मतलब है कि एक की पावर एन एन है वो किससे गुणा हो रही है, ए की पावर एम से गुणा हो रही है, ठीक है। तो यानी कि जब भी आधार समान होता है तो गुणा के अंदर आपकी घातें हैं वो जुड़ जाएगी। कैसे जुड़ेगी हमें समझ में नहीं आया, कोई एग्जाम्पल के माध्यम से समझाइए। तो चलिए इसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लेते हैं। मान लीजिए कि आपको दिया गया हो दो की घात दो, ठीक है, डॉट या आपको दे दिया जाए गुणा, ठीक है, दोनों एक ही बात है, डॉट या गुणा का मीन्स गुणा ही होगा, ठीक है। और आगे इसमें दिया गया आपको ए की घात तीन, यानी यहाँ पे तो दिया जा रहा हो ए की घात दो, ठीक है, गुणा हो रहा हो किससे, ए की घात तीन से, तब इसका आंसर वो हमें क्या मिलेगा, तब हम किस प्रकार करेंगे, तो ये फर्स्ट नियम है वो अपना लागू हो जाएगा कि अगर आधार समान होता है तो गुणा के अंदर घातें जुड़ जाएगी। अब यहाँ पे आधार क्या आप पहले वो समझ लीजिए, जो नीचे आपको जो मान दिया जा रहा है ना ये आपका क्या होता है, आधार होता है। ऊपर है ना दोस्तों ये आपकी घातें होती है, जैसे एन और एम ये तो क्या आपकी पावर यानी घात है, और नीचे जो आपको ए दिया जाए, ठीक है, इसी प्रकार को और यहाँ पे मान दिया जाए ना तो ये आपका क्या होता है, आधार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना फर्स्ट रूल लागू हो जाएगा किस प्रकार कि यहाँ पे क्या हो रहा है, आधार समान है, आधार समान होता है तो गुणा के अंदर आपकी क्या हो जाती है, घातें वो जुड़ जाएगी, घातें जुड़ेगी तो इसे हम किस प्रकार लिखेंगे, आधार एक है तो हम ए लिख देंगे, ठीक है, घात जुड़ेगी तो यानी दो में कितना जुड़ेगा आपका, तीन जुड़ेगा, तो दो में तीन जुड़ेगा तो घात कितनी होगी आपकी, दो की पावर पांच हो गई, ठीक है। दो की पावर पांच की घात होने का मीन्स क्या है कि दो है वो खुद से कितने टाइम गुणा होगा, पांच बार गुणा होगा। किसी भी संख्या के ऊपर घात होने का मीन्स क्या होता है कि वो संख्या उतनी ही बार खुद से गुणा होगी। यहाँ पे दो की घात पांच है तो इसका अर्थ क्या है, दो है वो खुद से पांच बार गुणा होगा।
यहाँ पे अगर होता है दो की घात दो, तब हम क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं ना, तब इसका मीन्स क्या होता है, दो का गुणा खुद से कितनी बार होगा, दो बार होगा। मान लीजिए आपको दे दिया जाता है तीन की घात दो, तो इसका अर्थ क्या है, यहाँ पे घात दो है ना, तो यानी कि आधार है वो खुद से दो बार गुणा होगा, यानी तीन गुणा तीन, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा। ये तो आपका क्या होता है, आधार होता है, जो ऊपर होती है वो क्या होती है, घात होती है। जब दो आधार, ठीक है, जब गुणा के अंदर होता क्या है कि अगर आधार समान हो, ठीक है, घातें आपकी अलग अलग होती है या घातें समान होती है, तो गुणा के अंदर आपके क्या हो जाती है, घात है वो जुड़ जाती है। ये आपका फर्स्ट नियम है। एग्जाम्पल के माध्यम से भी इसको हमने समझ लिया, और जब हम क्वेश्चन आंसर इसके सोल्व करेंगे तब हम डिटेल से इस पे और चर्चा कर लेंगे, ठीक है। तो ये तो आपका घातांक का फर्स्ट नियम हो गया। सेकंड नियम क्या है, जिस प्रकार गुणा के अंदर घातें जुड़ती है आधार समान होने पे, उसी प्रकार आधार समान होने पे भाग के अंदर घातें वो आपकी घट जाती है, ठीक है। तो सेकंड नियम क्या है, अगर आधार समान है तो भाग के अंदर आपकी क्या होगी, घातें हैं वो घटेगी। गुणा के अंदर क्या होता है, आधार समान होने पे गुणा के अंदर घातें जुड़ती है, भाग के अंदर आधार समान होने पे भाग के अंदर क्या करेगी, घातें घटेंगी। इसे भी हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लें। मान लीजिए आपको दिया जाए तीन की पावर पांच अपॉन में इसके दे दिया जाए तीन की पावर दो। यहाँ पे क्या आधार समान है, यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे भी तीन है, और क्या हो रहा है, भाग हो रहा है, तो यानी अपना सेकंड नियम लागू हो जाएगा। आधार समान होती भाग के अंदर क्या करेगी, आपकी घातें है वो घटेगी। तो यानी इसे हम किस प्रकार लिखेंगे, तीन की घात पांच नीचे वाले घटेगी, यानी तीन की घात पांच में से दो घटेगी तो कितना आ जाएगा, तीन की घात तीन। तीन की घात तीन का मीन्स क्या है कि तीन है वो खुद से तीन बार गुणा हुआ, यानी तीन गुणा तीन गुणा तीन, ठीक है। अब आप सिंपल इसको गुणा कर सकते हैं, तीन का गुणा तीन से यानी नौ, नौ का गुणा तीन से यानी सत्ताईस, तो अपना आंसर कितना आ गया, सत्ताईस, ठीक है। तो यह अपना क्या था, सेकंड नियम था, आधार समान होते ही भाग के अंदर घातें वो आपकी क्या होगी, घटेगी। नेक्स्ट नियम की बात कर लेते हैं। अगर दोस्तों आपको आधार के ऊपर यानी कोई घात दी गई है और ब्रैकेट के ऊपर इसके ऊपर घात दी गई है तो भी घातें हमेशा क्या होगी, गुणा होगी। यानी घात के ऊपर आपको इस प्रकार घात दी जाए तो यानी वो हमेशा क्या होगी, आपकी गुणा होगी। इसे भी हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझें, ठीक है। क्वेश्चन इसे किस प्रकार आते हैं, तो मान लीजिए कि आपको दिया गया हो चार की घात दो और इसके ऊपर आपको घात दे देगी तीन, तो इसे हम किस प्रकार सोल्व करेंगे, तो अपना ये नियम लागू हो जाएगा, यानी घात के ऊपर आपको घात दी गई है तो ये दोनों घात क्या हो जाएगी, गुणा हो जाएगी, यानी चार की घात दो गुणा तीन, तो दो का गुणा तीन से होगा तो कितनी हो जाएगी, चार की घात छह हो जाएगी। चार की घात छह का मीन्स क्या है, चार है वो खुद से कितनी बार गुणा होगा, छह बार गुणा होगा, यानी चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार, तो तीन दो पाँच और ये छः।
इसको आप आगे सोल्व कर लीजिए, वो क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा। तो ये आपका तीसरा नियम हो गया। इसके बाद में जो नेक्स्ट नियम है, इसका अर्थ क्या होता है कि अगर दोस्तों आपको आधार के ऊपर घात हो क्या दी गई हो, माइनस में दी गई हो, और इसे आप प्लस में बनाना चाहते हो तो आप किस प्रकार बना सकते हो, इसको नीचे ले जाकर आप प्लस में बना सकते हो। कैसे, मान लीजिए कि आपको दिया गया हो पाँच की घात माइनस एक, कई बार इस प्रकार के हमें दिया जाता है पाँच की घात माइनस एक, इसे आप किस प्रकार लिख सकते हो, आप इसे लिख सकते हो एक बट्टा पाँच की घात एक, एक की घात मीन्स है तो संख्या वही आ जाती है, यानी यहाँ पे कितना आ जाएगा, पाँच का पाँच आ जाएगा। और एग्जाम्पल से समझें तो मान लीजिए आपको दिया जाए दो की घात माइनस चार, तो इसे आप क्या लिख सकते हैं, एक बट्टा दो की घात चार, यानी जो घात ऊपर माइनस में है वो नीचे जाती है क्या हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी। तो ये नियम यहाँ पे अपना लागू हो जाएगा, ठीक है। अगर ये घात नीचे प्लस में, इसे आप ऊपर लाना चाहते हैं तो आप क्या कर देंगे, ये घात क्या पे आ जाएगी, माइनस में आ जाएगी। अगर कोई घात ऊपर माइनस में है तो नीचे जाते क्या हो जाएगी आपकी, प्लस में हो जाएगी। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसी से जुड़ा हुआ अपना नेक्स्ट नियम है कि अगर नीचे आपको घात है वो माइनस में दी जाए तो ऊपर आप इसे क्या कर से लाते क्या हो जाएगी, ये घात प्लस में हो जाएगी। कैसे, मान लीजिए कि आपको दिया जाए एक बटा तीन की घात माइनस पाँच आपको दिया जाए, तब आप क्या करेंगे, इसे ऊपर लाती है घात क्या हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी, यानी तीन की घात इसे हम क्या लिख देंगे, पाँच लिख देंगे। होपफुली आपको ये नियम है वो समझ में आ गया होगा। अगर वो घात है ऊपर माइनस में है तो नीचे जाती है प्लस में हो जाएगी, नीचे अगर प्लस में है तो ऊपर आती है माइनस में आ जाती है, यानी कि इंटरसेक्ट होगा, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा, ऊपर जाती है प्लस में है तो प्लस में है तो माइनस में आ जाएगी, चिन्ह इनका चेंज हो जाएगा। इसी प्रकार ये नीचे माइनस में है तो ऊपर जाते क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। अगर ये ऊपर प्लस में है तो नीचे जाते क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट नियम की तरफ। अभी तो दोस्तों क्या था कि आपको आधार है वो समान दिया गया था, लेकिन अगर आपको घात समान दे दी जाए, आधार अलग अलग हो, तो इसे आप किस प्रकार सोल्व करेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट नियम अपना इसी से जुड़ा हुआ है। अगर आधार अलग अलग हो, घातें आपकी समान हो, तब क्या हो जाएगा, आधार आपका गुणा हो जाएगा और घात है वो यहाँ पे कॉमन आ जाएगी, ठीक है। इसको भी हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझ लें। मान लीजिए कि आपको दिया जाए तीन की घात तीन, ठीक है, गुणा तीन की घात चार। ये तो दोस्तों क्या है, दोनों तरफ आधार समान है, ठीक है, तो घातें आपकी क्या करेगी, जुड़ जाएगी, यानी तीन की घात तीन प्लस सात चार, तो ये कितना हो जाएगा, तीन की घात सात हो जाएगी। लेकिन आपको इस प्रकार दे दिया जाता कि चार की घात तीन गुणा पाँच की घात तीन, तो क्या यहाँ पे ये रूल लागू होता है क्या, जो फर्स्ट नियम है ये क्या लागू होगा क्या? फर्स्ट नियम कब लागू होता है, जब आधार समान होता है तभी लागू होता है। लेकिन कई बार कंडीशन बन जाती है कि आधार समान न होकर क्या होती है, आपकी घातें समान होती है। यहाँ पे भी घात तीन है, यहाँ पे भी घात तीन है, घात समान है, आधार अलग अलग है, तो आपका ये नियम है लागू हो जाएगा। इस नियम के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जो आपके आधार है इनका तो क्या होता है, गुणा होता है, तो यानी चार का गुणा किससे होगा, पांच से होगा, और जो घात है वो अपनी कॉमन आ जाएगी। तीन घात है तो तीन यहाँ पे क्या हो जाएगी, कॉमन आ जाएगी। तो चार का गुणा पांच से होगा तो यानी पाँच चौक बीस, घात आपके ऊपर आ गई तीन, ठीक है, तो यानी बीस है वो खुद से तीन बार गुणा होगा, बीस गुणा बीस गुणा बीस।
होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर घात समान है, आधार अलग अलग हो तो क्या हो जाते हैं, आपके घात है वो तो आधार तो गुणा हो जाएगा, ऊपर इसके क्या लगा देंगे हम, घात है वो की वो लगा देंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके घातांक से जुड़े हुए बेसिक नियम थे। इसी के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, अपनी वन पॉइंट एक्सरसाइज है वो हम सोल्व करेंगे। अगर आपका इसमें कोई भी डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट है वो जरूर कर देना। जैसे जैसे हम क्वेश्चन आंसर सोल्व करेंगे ना तब आपको ये बातें और क्लियर होती हुई चलेगी, ठीक है। आगे कुछ भी और भी कोई रह गया हो पार्ट तो मैं आपको आगे क्वेश्चन आंसर में बता दूंगा, ठीक है। तो चलिए अब अपने क्वेश्चन आंसर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन है वो देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर इस प्रकार दिया गया है कि ज्ञात करना है आपको, ज्ञात करना क्या है। चौसठ के ऊपर आपको एक बट्टा दो दिया गया है, चौसठ की पावर आपको क्या दी गई, एक बट्टा दो दी गई है। दोस्तों फर्स्ट का जो क्वेश्चन है इसमें आपको क्या दी गई है, चौसठ की पावर एक बट्टा दो दी गई है। सेकेंड क्वेश्चन के अंदर आपको क्या दिया गया है, बत्तीस की पावर एक बट्टा पांच दी गई है। और थर्ड के अंदर आपको क्या दिया गया है, पच्चीस, एक सौ पच्चीस की पावर आपको एक बट्टा तीन दी गई है, ठीक है। तो दोस्तों इन्हें आपको क्या करना है, सोल्व करना है। दोस्तों अगर आप इसको एक कॉमन सेंस से देखें कि चौसठ की पावर एक बट्टा दो है तो यानी क्या है, रूट चौसठ है। एक बट्टा दो की पावर का मीन्स हमेशा क्या होता है, रूट होता है। तो यानी चौसठ क्या है, चौसठ के ऊपर आपको क्या दिया गया है, रूट दिया गया है। तो चौसठ रूट है वो किसका होता है दोस्तों, ये आठ का होता है, ठीक है। चौसठ का वर्गमूल क्या होता है आपका, आठ होता है। ये तो आप अगर आप इसे डायरेक्ट कॉमन सेंस से आप देखना चाहते हैं तभी अपना रिजल्ट आ जाएगा, कितना आएगा, आठ आएगा। अगर आप इसे प्रॉपर मेथड से आप सोल्व करना चाहते हैं तो आपको इसे किस प्रकार सोल्व करना है, चलिए आप वही भी देख लेते हैं। तो दोस्तों आपको क्या करना है, चौसठ की पावर एक बट्टा दो दिया गया, इससे हमें सोल्व करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले जो भी आपको दिया जाए, यानी जो भी आधार दिया जा रहा है, जैसे चौसठ है, बत्तीस है, एक सौ पाँच है, इनका हमें क्या करना है, गुणनखंड कर लेने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, चौसठ के गुणनखंड करते हैं। तो ये लीजिए चौसठ, चौसठ क्या है आपकी एक सम संख्या है, यानी इसके अंदर दो का भाग चला जाएगा, तो हम दो का भाग दे देते हैं। दो का भाग आपका कितनी बार गया, बत्तीस, बत्तीस भी सम संख्या है, दो का भाग चला जाएगा, कितनी बार जाएगा, सोलह बार। सोलह भी सम संख्या है, दो का भाग जाएगा कितनी बार, आठ बार। आठ भी सम संख्या, दो का भाग कितनी बार जाएगा, चार बार। चार भी सम संख्या, दो का भाग कितनी बार जाएगा, दो बार। दो भी आपकी सम संख्या कितनी बार भाग जाएगा, एक बार, ठीक है। तो यानी कि चौसठ के जो गुणनखंड है वो क्या हो गए, चौसठ के गुणनखंड हो गए आपके दो, फिर गुणा में दो, फिर गुणा में दो, फिर गुणा में, यानी एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः। तो यानी कि दो है वो कितनी बार गुणा हो रहा है, दो गुणा दो गुणा दो गुणा, ये कितनी बार गुणा हो रहा है, छह बार गुणा हो रहा है। तो इससे दोस्तों हम क्या लिख सकते हैं, यानी कि जो चौसठ है, चौसठ को हम क्या लिख सकते हैं, चौसठ को हम लिख सकते हैं दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, यानी कि छह बार ये क्या हो रहा है, खुद से गुणा होगा तब ये दो है वो छह बार गुणा होगा तब क्या आएगा, चौसठ आएगा। इसकी पावर हमें कितनी देगी, ये एक बटा दो दी गई। तो यानी कि चौसठ को हम इस प्रकार लिख सकते हैं। चौसठ के हमने क्या किया, गुणनखंड किए, जो गुणनखंड आई वो हमने यहाँ पे चौसठ की जगह लिख दिए, इसकी पावर कितनी है, एक बटा दो है, तो हमने एक बटा दो ही लिख दी। अब दोस्तों गुणा के अंदर आधार समान है तो गुणा के अंदर घातें वो जुड़ जाएगी, तो यहाँ पे भी घात एक है, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे भी एक है, ये सभी घात क्या है, एक है। गुणा के अंदर क्या होता है, आधार समान होती है, गुणा के अंदर घातें जुड़ेगी, यानी एक और एक दो हो गया, ये तीन, ये चार, ये पांच और ये छह, यानी दो की घात कितनी हो जाएगी, छह हो जाएगी। यानी इस टर्म को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात छह लिख सकते हैं। किस प्रकार से कि अगर आधार समान हो गुणा के अंदर घातें जुड़ जाएगी, ठीक है। तो ये आपका आ गया दो की घात छह और इसकी घात आपको कितनी दी गई है, एक बटा दो दी गई है। मैंने दोस्तों अभी आपको एक रूल बताया था, अगर ए की घात एम दी गई हो, इसके ऊपर घात एन, ए की घात एन दी गई हो, इसके ऊपर घात क्या दे रही हो, एम दी गई हो, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, ए की घात एन गुणा एम। तो इसे भी इस प्रकार लिख देते हैं हम। तो ये आपका क्या हो जाएगा, दो की घात छह गुणा एक बटा दो, यही तो होगा दोस्तों। अब क्या हो जाएगा, दो है, ये किसको, छह को काट देगा, कितनी बार काटेगा, तीन बार काट देगा, तो यानी कि दो की घात आपकी कितनी बचेगी, दो की घात तीन बचेगी। दो की घात तीन का मीन्स क्या है, दो गुणा दो गुणा दो, तो आंसर कितना आ जाएगा, ये आपका आंसर आ गया आठ, ठीक है। तो दोस्तों इसको हम किस प्रकार सोल्व करेंगे, सबसे पहले हमने क्या किया, चौसठ के गुणनखंड करें, चौसठ के ये अपने गुणनखंड हुए तो वो हमने यहाँ पे लिख दिया, घात में एक बटा दो दी गई थी तो हमने एक बटा दो लगा दिया, ठीक है। फिर यह क्या हुआ, दो की पावर कितने आ गया आपके, छह आ गया, घात एक बटा दो है। फिर यहाँ पे कौन सा नियम लागू हो जाएगा, ब्रैकेट का नियम लागू हो जाएगा, यानी घात के ऊपर आपको घात दी गई हो तो घात हमेशा क्या होगी, गुणा होगी। तो ये नियम हमने लागू कर दिया। ये दो से छह तीन बार कैंसिल आउट हो गया, दो की पावर तीन आई, तो यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणा दो गुणा दो, और दो गुणा दो गुणा दो हम इसको गुणा करते हैं तो आंसर कितना आता है, आठ। तो ये अपना फर्स्ट का क्या हो गया, आंसर हो गया। इसी प्रकार हम दो की पावर बत्तीस को सोल्व करते हैं। दो की पावर बत्तीस को हम एक बटा पाँच पावर इससे दी गई है, तो इसे हम किस प्रकार सोल्व करेंगे, तो दोस्तों हमें सबसे पहले क्या करना है, बत्तीस का गुणनखंड कर लेना है। तो बत्तीस के हम गुणनखंड करेंगे तो हम किस प्रकार करेंगे, अभी जो आपको चौसठ दिया गया था उसी के अकॉर्डिंग में बत्तीस के गुणनखंड कर लेने हैं। ये आपका बत्तीस है, इसमें दो का भाग चला जाएगा कितनी बार, सोलह बार, सोलह में भी दो का भाग जाएगा कितनी बार जाएगा, आठ बार, आठ में भी दो का भाग चार बार, चार में भी दो का भाग दो बार, और दो में भी दो का भाग कितनी बार, एक बार। यानी कि बत्तीस के गुणनखंड वो कितने हुए, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो।
ठीक है, यानी एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, यानी एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, ठीक है। तो यानी बत्तीस की जगह हम क्या लिख सकते हैं, बत्तीस की जगह यही तो लिख सकते हैं हम, दो को कितनी बार गुणा करने पर बत्तीस आएगा, दो को खुद से पांच बार गुणा करने पर क्या आएगा आपका बत्तीस आएगा। घात कितनी है इसकी, एक बट्टा पांच है। आधार समान है, गुणा के अंदर घातें जुड़ेगी, एक घात, दो घात, तीन घात, चार घात, पांच घात, तो यानी कितना हो जाएगा, दो की घात पांच हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिख दिया दो की घात पांच। ये गुणा किससे हो रहा है दोस्तों, एक बट्टा पांच से हो रहा है। वही आपका नियम लागू हो जाएगा, ब्रैकेट के अंदर है तो ये घातें आपकी क्या हो जाएगी, गुणा हो जाएगी। तो यानी दो की घात पांच गुणा एक बट्टा पांच, पांच से पांच आपका कैंसिल आउट हो गया, तो आंसर कितना आ गया आपका दो। तो ये आपका सेकंड का आंसर आ जाएगा, आंसर कितना हो गया आपका दो आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं हम थर्ड है, इसमें आपको क्या दिए गए, एक सौ पच्चीस की पावर आपको कितनी दी गई, एक बट्टा तीन दी गई है। सबसे पहले एक सौ पच्चीस के हम गुणनखंड करते हैं। एक सौ पच्चीस के अंदर आपका दो का भाग है वो नहीं जाएगा, तीन का भाग नहीं जाएगा, तो सबसे छोटी से छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है जिसके अंदर आपका एक सौ पच्चीस का भाग जाता है। तो दोस्तों आप बोलोगे कि सर वो पाँच है जिसका एक सौ पच्चीस में भाग जाता है, तो पाँच का एक सौ पच्चीस में भाग जाएगा कितनी बार, आपका जाएगा पाँच बार। फिर भी पच्चीस में पाँच का भाग जाएगा कितनी बार जाएगा, पाँच बार, और पाँच में खुद का भाग जाएगा, पाँच का कितनी बार जाएगा, एक बार। तो यानी एक सौ पच्चीस के जो अभाज्य गुणनखंड है वो क्या हो गए, पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच। इसे हम क्या लिख सकते हैं, पाँच की घात एक, पाँच की घात दो और पाँच की घात तीन, तो यानी पाँच की घात कितनी हो जाएगी आपकी, तीन हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए इसको हम सोल्व करते हैं। तो यानी पच्चीस को आप किस प्रकार लिख सकते हैं, तो पच्चीस को आप लिख सकते हैं पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, ठीक है। इसके ऊपर आपको घात कितनी दी गई है, एक बट्टा तीन आपको घात दी गई है। पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच आपकी कितनी हो जाएगी, पाँच की घात तीन हो जाएगी, और इसके ऊपर घात कितनी है, एक बट्टा तीन है। आपका घातांक का कौन सा नियम लागू हो जाएगा, यानी एक ही घात एम के ऊपर आपको घात दी गई है एन, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, एक ही घात एम गुणा एन, यानी घातें वो दोनों गुणा हो जाएगी, तो पाँच ही घात तीन गुणा हो रही है एक बट्टा तीन से, एक बट्टा तीन से एक बट्टा तीन आपका कैंसिल आउट हो गया, तो कितना बचा, पाँच ही घात एक। पाँच ही घात एक का मीन्स क्या है, यहाँ पे क्या आ जाएगा, पाँच का पाँच आ जाएगा। तो ये आपका थर्ड का आंसर हो जाएगा। इसका आंसर कितना आएगा आपका, पाँच आएगा, ठीक है। इसका आंसर दोस्तों आठ आ रहा था, इसका आंसर आपका दो आ रहा है और इसका आंसर आपका कितना आ रहा है, पाँच आ रहा है। किस प्रकार करना है, सबसे पहले आपको इनके क्या करने हैं, अभाज्य गुणनखंड करने, ठीक है, और वो मान है वो यहाँ पे रख देना है, ठीक है। पावर से फिर पावर जो कैंसिल आउट हो रही है वो कैंसिल आउट हो जाएगी, जो मान बचेगा वो आपको आगे सोल्व करके लिख देना है। तो ये दोस्तों आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब बढ़ते हैं हम सेकंड क्वेश्चन की तरफ। तो सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आपको दिया गया है, अगर आप इसको सोल्व कर सकते हैं तो इसे सोल्व करें। तो सेकंड में दोस्तों आपको फर्स्ट दिया गया, इनके हमें क्या करने हैं, मान ज्ञात करने हैं। फर्स्ट के अंदर हमें क्या दिया गया है, नौ की पावर तीन बटा दो दिया गया है।
सेकंड के अंदर हमें दिया गया बत्तीस की पावर दो बटा हमें पाँच दिया गया और थर्ड में हमें क्या दिया गया सोलह की पावर तीन बटा चार दिया गया और लास्ट हमें दिया गया पच्चीस, एक सौ पच्चीस की पावर एक बटा तीन, ठीक है, ये हमें दिया गया है। तो दोस्तों सबसे पहले हम फर्स्ट इसे सोल्व कर लेते हैं। हमें दिया गया नौ की पावर तीन बट्टा दो, तो सबसे पहले हमें नौ को सोल्व करना है। नौ का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो आप किस प्रकार कर सकते हैं, नौ के अंदर किसका भाग जा रहा है, आपका तीन का जा रहा है, तो मान कितना आएगा, तीन आएगा। तीन में फिर तीन का भाग जाएगा तो मान कितना आएगा, एक आएगा। तो यानी इसके अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, तीन गुणा तीन, यानी इसे हम क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर दो। तो नौ की जगह हम क्या लिख सकते हैं, नौ की जगह लिख सकते हैं हम तीन की पावर दो, और इसके ऊपर हमें घात है वो कितनी दी गई है, घात दी गई है दो बटा तीन बटा दो। दोस्तों अभी जो हमने रूल पढ़ा था कि ब्रैकेट के अंदर है तो ये घातें आपकी क्या हो जाएगी, गुणा हो जाएगी। गुणा होगी तो किस प्रकार गुणा हो जाएगी, तो आपको दिया गया है तीन की घात दो और ये गुणा होगी किससे, तीन की घात बटा दो से। दो से दो आपका क्या हुआ, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपकी पावर कितनी बच गई, तीन की पावर तीन बच गई। तीन की पावर तीन का मीन्स क्या है कि तीन है वो खुद से तीन बार गुणा होगा, तो गुणा होगा तो मान कितना आ जाएगा, तीन का गुणा तीन से नौ, फिर नौ का गुणा तीन से, तो यानी इसका आंसर कितना आएगा, सत्ताईस इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। वही दोस्तों आपको फॉर्मेट रखना है, नौ है इसके अभाज्य गुणनखंड करने, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका जो घातांक नियम है वो लागू हो जाएगा, जो घात कट रही है वो कट जाएगी, जो शेष रहेगी उसे हम आगे सोल्व कर लेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ रहा है, सत्ताईस आ रहा है। इसी प्रकार हम सेकंड है इसे सोल्व करते हैं। सेकंड हमें क्या दिया गया, बत्तीस की पावर दो बटा पाँच। तो सबसे पहले हम बत्तीस के अभाज्य गुणनखंड करते हैं। बत्तीस आपकी एक सम संख्या है तो इसे किससे डिवाइड कर सकते हैं, दो से डिवाइड कर सकते हैं। तो दो का भाग इसके अंदर देंगे तो कितनी बार गया आपका, सोलह बार। सोलह भी सम संख्या है, दो का भाग देंगे कितनी बार जाएगा, आठ बार। आठ भी सम संख्या है, दो का भाग देंगे कितनी बार गया, चार बार। चार भी सम संख्या, दो का भाग कितनी बार गया, दो बार। और दो भी सम संख्या, दो का भाग कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा। तो यानी बत्तीस के अभाज्य गुणनखंड कितने हो गए, दो का गुणा कितनी बार करने पे आएगा, पांच बार। यानी दो का गुणा दो से हम पांच बार करेंगे तब हमारे पास मान कितना आएगा, बत्तीस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आधार समान है तो घातें आपकी क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। तो यानी दो की घात हम कितने लिख देंगे, यहाँ पे पांच लिख देंगे। ये मैंने आपको अभी समझाया था, ठीक है। तो बत्तीस की जगह हम क्या लिख सकते हैं, बत्तीस की जगह हम लिख सकते हैं दो की घात पांच। इसके ऊपर हमें कितना दिया गया, दो की घात दो बटा पांच हमें दिया गया। ब्रैकेट के अंदर है तो घातें आपकी क्या हो जाएगी, गुणा हो जाएगी। यानी दो की घात पांच ये गुणा होगी किससे, दो की घात दो बटा पाँच से। पाँच से पाँच आपका कट जाएगा तो कितना बचेगा, दो की घात दो बचेगा। दो की घात दो का मीन्स क्या है, दो है वो खुद से कितनी बार गुणा होगा, दो बार गुणा होगा। तो आंसर कितना आएगा आपका, यहाँ पे चार है वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। बत्तीस के अभाज्य गुणनखंड करने, फिर वो मान है वो रख देना है, जो मान कट रहा है उसे काट देंगे, जो शेष रहा है उसे हम आगे सोल्व कर लेंगे। तो ये अपना आंसर हो गया चार, ठीक है। इसी प्रकार हम आगे सोल्व करते हैं। आगे हमें दिया गया सोलह की घात कितनी दी गई है, तीन बटा चार हमें दी गई है।
तो सबसे पहले आपको 16 की अभाज्य गुणनखंड करनी है। सम संख्या तो यानी दो का भाग जाएगा तो कितनी बार, आठ बार। आठ में भी दो का भाग कितनी, चार बार। चार में भी दो का भाग दो बार और दो में भी दो का भाग कितनी बार, एक बार। तो यानी इसके गुणनखंड कितने हो गए, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। तो यानी इसे हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात चार। ठीक है, किस प्रकार लिखेंगे ये मैंने आपको बार बार समझा दिया, मैं बार बार रिपीट ये बातें नहीं करूंगा। तो आप सोलह को क्या लिख सकते हैं, दो की घात चार लिख सकते हैं। ठीक है, ऊपर इसकी घात कितनी दी गई है, तीन बटा चार घात दी गई है। ठीक, ब्रैकेट के अंदर है तो घात नहीं है वो गुणा हो जाएगी, चार से चार आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, तो दो की घात कितनी बचेगी आपकी, तीन बचेगी। तो दो गुणा दो गुणा दो, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, दो का गुणा दो से चार, चार का गुणा दो से यहाँ पे आंसर कितना आ गया आठ। तो यानी इसका आंसर वो आपका कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा आपका आठ। ठीक है, इसी प्रकार हम नेक्स्ट है वो चार नंबर क्वेश्चन है उसे हम सोल्व कर लेते हैं। हमें 125 दिया गया है, 125 के हमें अभाज्य गुणनखंड करनी है, तो किस प्रकार करेंगे, 125 से 125 में आपका दो का भाग नहीं जाएगा, फिर छोटी अभाज्य संख्या तीन का भी भाग नहीं जाएगा, तीन के बाद में इसमें किसमें भाग जाएगा, पाँच का भाग जाएगा। 125 में पाँच का भाग कितनी बार जाएगा, पाँच बार जाएगा। फिर 25 के अंदर भी पाँच का ही भाग जाएगा, कितनी बार, पाँच बार। पाँच के अंदर फिर पाँच का भाग जाएगा, कितनी बार, एक बार। तो यानी 125 के अभाज्य गुणनखंड हो गई पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, पाँच गुणा पाँच को इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं, पाँच की घात तीन। तो यानी 125 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, 125 की जगह हम लिख सकते हैं पाँच की घात तीन, और ऊपर हमें इसकी घात क्या दी गई है, माइनस में एक बट्टा तीन। अभी दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अगर एक ही घात आपको माइनस में एन दी जाए तो इसे आप क्या लिख सकते हैं, इसे आप लिख सकते हैं एक बट्टा एक की पावर एन, यानी कि घात ऊपर जो माइनस में है इसे आप ब्रैकेट में नीचे ले जाते हैं, आपकी क्या हो जाएगी, प्लस में हो जाएगी। ठीक है, तो इसे हम क्या करते हैं, प्लस में बना लेते हैं। किस प्रकार बनाएंगे, तो आपका हो जाएगा एक बट्टा पाँच की घात तीन, ये मान प्लस में हो जाएगा तो यानी घात कितनी हो जाएगी, एक बट्टा तीन आपकी प्लस में हो जाएगी। इसको आगे सोल्व करेंगे एक, ठीक है, पाँच ही घात तीन ब्रैकेट के अंदर घाते हैं वो गुणा हो जाएगी, यानी तीन का गुणा एक बट्टा तीन से हो जाएगा। एक बट्टा तीन से एक बट्टा तीन कैंसिल आउट हो गया, तो नीचे आपका कितना बचेगा, एक बट्टा पाँच ही घात एक, एक ही घात होने का मीन्स क्या, वही संख्या होगी, तो यानी एक बट्टा पाँच है इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना होगा, एक बट्टा पाँच हो जाएगा। तो ये दोस्तों आपका सेकंड क्वेश्चन हो गया। अगर इसमें आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट है वो जरूर कर देना। फर्स्ट क्वेश्चन से आधारित दोस्तों ये अपना सेकंड क्वेश्चन था। ठीक है, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे ऊपर दिया गया है। क्या करना है, हमें सरल करना है। सरल करना है तो इसमें आपको फर्स्ट क्या दिया गया है दोस्तों, यहाँ पे आपका घातांक का फर्स्ट नियम लागू होगा इन सभी में। ठीक है, तो दो की घात हमें दी गई है दो बटा तीन, फिर यहाँ पे आपको डॉट दिया गया, डॉट का मीन्स यहाँ पे क्या होगा, गुणा होगा, यानी आगे दी गई है दो की घात एक बटा पांच।
सेकंड के अंदर हमें दिया गया है एक बटा तीन की घात तीन और इसके ऊपर घात दी गई आपको सात। तीन में आपको दिया गया है ग्यारह की घात एक बटा दो, अपॉन में दिए गए ग्यारह की घात एक बटा चार। फिर चार में आपको दिया गया है सात की पावर एक बटा दो है, फिर आठ की पावर एक बटा दो है। दोस्तों ये सभी के सभी जो हमने घातांक नियम पढ़े थे उसी पे आधारित आपके क्वेश्चन है। सबसे पहले हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपका घातांक का फर्स्ट नियम है वो लागू हो जाएगा। फर्स्ट नियम कौन सा था कि जब भी आपका आधार समान होता है, ठीक है, जब भी आपका आधार समान होता है तो गुणा के अंदर घातें आपकी जुड़ेगी। तो यहाँ पे आधार समान है, गुणा हो रहा है तो यानी घातें जुड़ेगी। तो घातें जुड़ेगी तो इसे किस प्रकार जुड़ेगी, तो दो की घात कितना हो जाएगा, दो बटा तीन प्लस एक बटा पाँच। अब आपको दोस्तों सिंपली इसको सोल्व करना है, ठीक है। तीन और पाँच का आप एलसीएम लेंगे तो तीन और पाँच का एलसीएम कितना आ जाएगा आपका, पंद्रह आ जाएगा। तीन को पंद्रह कितने से गुणा करेंगे, पंद्रह है तो आप बोलोगे सर पाँच से गुणा, तो पाँच से गुणा आपको ऊपर करना होगा, तो यानी ऊपर कितना हो जाएगा, दो का गुणा पाँच है तो यानी दस, फिर यहाँ पे प्लस पाँच में इसमें भाग देंगे तो कितनी बार आएगा आपका, तीन बार आएगा, यानी कि पाँच को तीन से गुणा करें तब पंद्रह आएगा, ठीक है। तो यानी ऊपर भी आपको तीन से आपको इसको क्या करना होगा, गुणा करना होगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका, तीन आ जाएगा। अब आपको सिंपली इसको सोल्व कर लेना है किस प्रकार कि दस के अंदर आपका तीन ऐड हो जाएगा तो तेरह और अपॉन में कितने हैं, पंद्रह, तो इसके आंसर कितना आ जाएगा, दो की घात तेरह बटा पंद्रह। अगर आप इसको सोल्व कर पाते इस प्रकार आपको दे दिया जाता है, यानी आंसर आता अगर दो की घात दो, तब जो इसको आप क्या कर लेते सोल्व करते कैसे, दो की घात दो तो बराबर कितना आ जाता है, चार आ जाता है। इसे हम सिंपल सोल्व करना है, ठीक है, जितना हो सके उतना ही सरल करना है, तब हम क्या करते हैं इसको यहीं तक रहने देते हैं। तो यानी इसका आंसर कितना आ जाएगा, दो की घात तेरह बटा पंद्रह। किस प्रकार आया, यहाँ पे घातांक का फर्स्ट नियम लागू हो जाएगा कि आधार समान है तो घातें आपकी क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी, ठीक है। काफी इजी क्वेश्चन था दोस्तों ये। सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड में आपको क्या दिया गया है कि यहाँ पे एक बट्टा इसके अपॉन में आपको क्या दिया गया है, तीन की घात तीन और यह क्या है, सात इससे गुणा हो रहा है। ब्रैकेट के ऊपर ये दोस्तों घात है तो यानी क्या होगी, दोनों से गुणा होगी, तो इसे हम किस प्रकार लिखेंगे, एक की घात ये सात हो जाएगी, यानी एक की घात ये सात से गुणा होगी तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, एक की घात सात आ जाएगी। फिर नीचे आपको दिया गया है तीन की घात तीन, इससे क्या होगा, सात है वो गुणा हो जाएगा। ऊपर एक की घात कितनी भी हो मान हमेशा एक रहेगा, हमने एक लिख दिया। नीचे क्या है, तीन की घात है तीन गुणा सात, तो ये क्या हो जाएगा आपका, तीन की घात इक्कीस। ये दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये सात जो ऊपर आपको दिए गए, आपको अंदर है दोनों से गुणा करना है, ठीक है। ऊपर घात सात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा कितनी हो तो मान एक का एक आएगा, और यहाँ पे तीन की घात है, तीन से गुणा होगा क्या, सात, तो ये कितना आ जाएगा, तीन की घात इक्कीस, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन सोल्व करते हैं दोस्तों।
यहाँ पे क्या है, आधार समान है और भाग हो रहा है, आधार समान है भाग होता है तब क्या होता है, आपकी घातें हैं वो घटती है। किस प्रकार घटेगी, आधार तो समान का समान रहेगा, ठीक है, एक बट्टा दो में से आपका एक बट्टा चार है वो घट जाएगा, ठीक है, एक बट्टा दो इससे आपका एक बट्टा चार घटेगा, एलसीएम आपका कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा, ठीक है। दो को दो से गुणा करने पर क्या आ रहा है आपका, चार आ रहा है, तो यानी दो से गुणा में ऊपर करना होगा, तो यहाँ पे तो कितना हो जाएगा दो, माइनस का सिंबल माइनस, चार को किससे गुणा करेंगे, चार आ जाए, तब आप बोलोगे सर एक से गुणा करो तो ऊपर भी हमें एक से गुणा करना पड़ेगा, तो यानी माइनस यहाँ पे एक आ जाएगा, तो दो में से एक घटेगा एक और यहाँ पे चार का चार आ जाएगा, यानी इसको हम सोल्व करेंगे तो मान कितना आ जाएगा अपना ग्यारह की पावर एक बट्टा चार, यही क्या होगा अपना आंसर रहेगा। किस प्रकार आएगा, घातांक का कौन सा नियम लागू हो जाएगा कि आधार समान है तो भाग के अंदर आपकी घातें घटेगी, ठीक है, इससे आप इसको सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का और इस चैप्टर का क्वेश्चन आपका है, यहाँ पे दोस्तों सात की घात एक बट्टा दो है और यहाँ पे आपको गुणा में दी गई है आठ की पावर एक बट्टा दो। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको रूल बताया था, अगर ए की पावर एन और बी की पावर भी एन हो, यानी कि आधार अलग अलग हो और घातें आपकी क्या हो समान हो, तब अब ऐसा क्या होता है कि आधार तो आपका गुणा हो जाएगा, ठीक है, आधार जो गुणा होगा और घात है वो कॉमन लिख देंगे। तो यहाँ पे भी दोस्तों क्या होगा, आधार है वो गुणा होगा, किस प्रकार, सात का गुणा किससे होगा, आठ से होगा, घात कितनी आपकी एक बटा दो की दो लिख देंगे। तो दोस्तों इसको हम आगे सोल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, सात का गुणा आठ से होगा तो ये कितना आ जाएगा छप्पन, छप्पन की घात कितनी आपकी एक बटा दो, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा। इन्हें में सरल करना था, जितना सरल हो रहा है उतना हम सरल करेंगे, अगर आगे सोल्व नहीं हो रहा है तो इसे वो अपना आंसर हो जाएगा, ये आगे और सोल्व नहीं होगा तो ये अपना आंसर हो जाएगा, यानी छप्पन की घात एक बटा दो इसका आंसर होगा। तो यह दोस्तों आपका क्वेश्चन नंबर तीन हो गया, इसके तीनों क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिए, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार जो आपकी एक्सरसाइज 1.6 है वो कंप्लीट होगी और इसी के साथ अपना चैप्टर फर्स्ट है वो भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में अपना सेकंड चैप्टर जो किया बहुपद वो हम स्टार्ट कर देंगे, जल्दी इसकी फर्स्ट क्लास वो अपलोड कर दी जाएगी। अगर दोस्तों आज की क्लास आपको पसंद आई हो तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर आप जरूर कर देना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ, तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।